जय हिंद बच्चों। कक्षा छठी, सातवीं और आठवीं, है ना? कक्षा छठी, सातवीं और आठवीं के बच्चों को आज मैं भारत का जो मानचित्र है वो बताने, वो बनाने के लिए सिखा रहा हूँ, ठीक है? तो आपको मेरा अनुकरण करना है, देखना है कि भारत का मानचित्र कैसे बनता है, ठीक है स्टूडेंट्स? चलिए तो फिर हम शुरुआत करते हैं, है ना? तो स्टूडेंट्स देख रहे हैं हमारे सामने ये कोरा कागज है, सादा कागज है, ठीक है? ये सादा कागज अभी हमें बनाना है भारत का मानचित्र, है ना? कक्षा है हमारा छह, सात और आठ, ठीक है? स्टूडेंट्स विषय है भूगोल, है ना? विषय भूगोल है, है ना? जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं ज्योग्राफी। और स्टूडेंट्स हमें करना क्या है? हमें भारत का मानचित्र बनाने सीखना है, है ना? भारत का मानचित्र बनाना। तो स्टूडेंट्स भारत का मानचित्र हो या कोई भी मानचित्र हो, एक बार में नहीं बच्चों, ये धीरे धीरे अभ्यास से हम सीखते हैं, ठीक है? शिक्षक भी पहले जब स्टूडेंट थे, जब बच्चे थे, तो वो धीरे धीरे हर चीज अभ्यास से स्टूडेंट सीखा जाता है। और एक बात मैं आपको बता दूं कि आ, भारत का मानचित्र बनाने की आवश्यकता सिर्फ भूगोल में नहीं पड़ती है बच्चों, इसकी आवश्यकता जो है इतिहास में भी पड़ती है, है ना? इतिहास और भूगोल और भी कई विषय हैं जहां पे हमें इसकी आवश्यकता पड़ती है। और इसकी आवश्यकता तो स्टूडेंट्स हर व्यक्ति को है, है ना? चाहे वो किसी भी क्षेत्र में काम करता हो, उसको भारत का मानचित्र, विश्व का मानचित्र, अपने राज्य का मानचित्र, सारा कुछ उसको पता होना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स?
तो स्टूडेंट्स, फिर अब हमारे समक्ष एक और कोरा कागज है, ठीक है, और इसमें हम लोग अभ्यास करेंगे भारत का मानचित्र बनाने का। ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं कि सबसे ऊपर जो है वो उत्तर होता है, है ना। सबसे ऊपर क्या होता है? उत्तर दिशा, है ना। सबसे ऊपर उत्तर दिशा होता है। तो हम लोग को जो मानचित्र बनाना है तो इसमें हम लोग को कोशिश करना है कि हम ऊपर से बनावे, है ना स्टूडेंट्स। ऊपर से मतलब ये जो क्षेत्र है स्टूडेंट्स ऐसे, है ना, यहां से हम लोग को शुरुआत करना चाहिए। ये जो क्षेत्र है जम्मू कश्मीर और लद्दाख वाला क्षेत्र है स्टूडेंट्स, है ना, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। तो अभी आपको पता है कि लद्दाख जो है वो यूनियन टेरिटरी हो गया, वो केंद्र शासित क्षेत्र हो गया स्टूडेंट्स। तो इसमें आपके राइट हैंड साइड मतलब इस तरफ स्टूडेंट्स होगा लद्दाख और इस तरफ होगा जम्मू, जम्मू यहाँ पे और कश्मीर यहाँ पे। ठीक है स्टूडेंट्स, ये हुआ। अब यहां से ये तो उत्तर दिशा मैंने बताया स्टूडेंट्स। अब यहां से आप चाहें तो पूरब दिशा की ओर भी जा सकते हैं और पश्चिम की ओर जा सकते हैं। तो मुझे सहूलियत होती है स्टूडेंट्स पश्चिम दिशा की ओर जाने में। तो पश्चिम की ओर यदि हम जाएंगे स्टूडेंट्स तो इस तरह से जाएंगे, यहाँ पे पंजाब, पंजाब के बाद स्टूडेंट्स यहाँ पे राजस्थान, राजस्थान के बाद स्टूडेंट्स इस तरह से हम लोग आगे जाएंगे, ये गुजरात वाला क्षेत्र है ना, और इस तरह से ये गुजरात वाला क्षेत्र बनता है, है ना। और फिर यहां से हम लोग जब और दक्षिण की ओर जाएंगे तो यहां हमें मिलेगा महाराष्ट्र, उसके आगे स्टूडेंट्स गोवा, और इसके बाद में कर्नाटक, और फिर लास्ट में मिलेगा हमारा क्या, केरल, है ना स्टूडेंट्स। <coughs> तो ये स्टूडेंट्स हो गया दक्षिण, क्या हुआ, ये दक्षिण हुआ, है ना, ये उत्तर हुआ और ये हो गया दक्षिण। अब यदि हम चाहें तो दक्षिण से सीधे उत्तर की ओर जा सकते हैं इस तरह से हम, है ना। यहां हो गया हमारा तमिलनाडु, तमिलनाडु से इस तरह से हम आगे जाएंगे, यहाँ पे आंध्र प्रदेश, है ना, ये समूचा आंध्र प्रदेश वाला क्षेत्र है बच्चों। फिर इस तरह से आगे जाएंगे, यहाँ पे उड़ीसा, है ना, और उड़ीसा के बाद स्टूडेंट्स यहाँ पे बंगाल, बंगाल के बाद देखिए यहाँ हमारा बांग्लादेश का बॉर्डर बनता है, ठीक है, इस जगह पे बांग्लादेश के साथ हमारा बॉर्डर बनता है, है ना। और फिर इस जगह पर स्टूडेंट्स त्रिपुरा है, और इधर हो गया आपको आसाम वाला क्षेत्र है, ये भी बांग्लादेश के साथ बॉर्डर बनाता है। अब इधर आप नीचे आ जाइए इस तरह से, है ना, यहाँ पे आपको मिजोरम, है ना, नागालैंड, मणिपुर और ऐसे ऐसे ऊपर की ओर जाएँगे तो अरुणाचल प्रदेश, है ना, ये इस तरह से बनेगा स्टूडेंट्स। यहाँ पे स्टूडेंट्स हमारा भूटान के साथ बॉर्डर बनता है, यहाँ पे हो जाएगा सिक्किम और फिर इस तरफ़ आएँगे तो नेपाल, ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ तक नेपाल और फिर यहाँ से हमारा उत्तराखंड वाला बॉर्डर और हिमाचल प्रदेश और इसको हम लोग ऐसे मिला देंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, आप समझ रहे हैं? तो ये क्षेत्र जो हुआ इसको हम कहेंगे उत्तर, है ना, और ये हुआ दक्षिण। तो स्टूडेंट्स जो आपके दाहिने हाथ है उसको हम कहेंगे पूरब। क्या कहेंगे? पूरब, है ना, और बाएँ हाथ की ओर हो जाएगा हमारा पश्चिम, है ना, बाएँ हाथ की ओर हो जाएगा पश्चिम। तो ये बात आपको याद रखना है, जब कभी भी आप नक्शा बनाइएगा स्टूडेंट्स तो फ्री हैंड से बनाने की कोशिश कीजिए। पहले बहुत अच्छा नहीं भी बनेगा स्टूडेंट्स, लेकिन धीरे धीरे अच्छा बनने लगेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए और कुछ बातों को हम लोग जान लेते हैं ना, कुछ और बातें जान लेनी चाहिए। भारत का नक्शा भी आपको बनाना है और कम से कम आपको भारत की लंबाई, भारत की चौड़ाई, है ना, और भारत की तट रेखा, ये सब कुछ कुछ चीजें हैं स्टूडेंट्स जो कि हम लोगों को याद रहना चाहिए। भारत में कुल कितने राज्य हैं, कुल कितने केंद्र शासित क्षेत्र हैं, वो सब छोटी मोटी जो बातें हैं वो हमें याद रहना चाहिए, है ना। तो मैं लिख रहा हूं स्टूडेंट्स, आप देखिए। भारत की कुल लंबाई, है ना, तो लंबाई का मतलब हो गया स्टूडेंट्स उत्तर से दक्षिण जो दूरी है ना, मतलब कि जम्मू कश्मीर का जो सबसे उत्तरी क्षेत्र है वहाँ से लेके कन्याकुमारी तक का जो क्षेत्र है, है ना, दूरी है, वो दूरी, तो वो दूरी है बच्चों तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर। ये याद रखिएगा और हमेशा याद रखिएगा, तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर, ठीक है। स्टूडेंट्स आप देखते जाइए मैं क्या लिख रहा हूं।
क्या लिखा मैंने? भारत की कुल चौड़ाई, है ना? यानी कि जो पूरब से पश्चिम जो दूरी है, वो दूरी कितनी है है ना? पूरब यानी कि अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम यानी कि गुजरात। ठीक है स्टूडेंट्स? तो ये दूरी लंबाई से थोड़ी कम है स्टूडेंट्स, थोड़ा मामूली कम है। आपने देखा मैंने क्या लिखा? 2933 किलोमीटर। ठीक है स्टूडेंट्स? इसी प्रकार बच्चों, अब मैं एक चीज़ और लिखता हूँ, है ना? भारत की कुल तट रेखा, भारत की कुल तट रेखा। स्टूडेंट्स, आपको पता है कि भारत में भारत के मानचित्र में पूरब की ओर बंगाल की खाड़ी, दक्षिण में हिंद महासागर और पश्चिम में अरब सागर है है ना? तो ये तीनों सागर मिलकर जो तट रेखा बनाते हैं, मतलब समुद्री किनारा बनाते हैं, उस समुद्री किनारे की कुल लंबाई कितनी है? ठीक है स्टूडेंट्स? भारत की कुल तटरेखा स्टूडेंट सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर है। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए आपके समक्ष फिर से भारत का नक्शा है, है ना? तो मैं बता दूँ कि इस स्थान पे है बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी, है ना? बंगाल की खाड़ी क्या है? ये जल क्षेत्र है, है ना? पानी वाले, पानी वाला क्षेत्र है, महासागर है, है ना? और इस तरफ़ क्या है? इस तरफ़ अरब सागर है, अरब सागर, है ना? और स्टूडेंट दक्षिण में क्या है, इस तरफ़ क्या है, और भारत के और नीचे, यहाँ तो नक्शे में दिखाना संभव नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ, इधर दक्षिण में है हिंद महासागर। क्या है? हिंद महासागर, ठीक है स्टूडेंट्स, दक्षिण में हो गया हिंद महासागर। तो गुजरात में इस स्थान से लेके यहाँ से, है ना स्टूडेंट्स, इस ओर तो नहीं, देखिए यहाँ से जो ऊपर का जो क्षेत्र है ना, ये जो यहाँ हमारा जो क्षेत्र है, ये क्षेत्र ये क्षेत्र तो पाकिस्तान के साथ बॉर्डर है स्टूडेंट्स, यहाँ तो सूखी ज़मीन है। ये यहाँ से लेके ये पूरा क्षेत्र जो है स्टूडेंट्स सूखी ज़मीन वाला क्षेत्र है। इस तरफ़ पाकिस्तान है ना, इस तरफ़ तिब्बत यानी कि चाइना है ना, इस तरफ़ तिब्बत, यहाँ पे नेपाल, यहाँ पे भूटान, यहाँ पे भी तिब्बत यानी कि चाइना, और इस तरफ़ में बर्मा और यहाँ पे बांग्लादेश। तो पानी वाली ज़मीन कहाँ पे है? पानी वाली ज़मीन यहाँ से शुरू होता है स्टूडेंट्स, यहाँ से, है ना, कच्छ की रन कहते हैं उसको हम लोग, वहाँ से शुरू कीजिएगा। ये गुजरात वाला क्षेत्र, ये यहाँ जहाँ जहाँ देखिए मैं कलम फिर से दोहरा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, ये पूरा क्षेत्र पानी वाला क्षेत्र है, है ना। यहाँ कहने का मतलब यहाँ से आप इस तरफ़ जाएँगे तो पानी के क्षेत्र में पहुँच जाएँगे, इधर पानी है। ये सब क्या है स्टूडेंट्स? ये पानी है, है ना, ये अरब सागर है। ये क्या है? अरब सागर है, है ना। यहाँ पे आपको बड़े बड़े जहाज़ चलते हैं, है ना, ये क्षेत्र पूरा। और इधर दक्षिण में भी स्टूडेंट्स, और इस तरह से हम लोग पूरब की ओर आएँगे तो इधर बंगाल की खाड़ी है, ठीक है, ये भी पानी वाला क्षेत्र है। तो इसी चीज़ को स्टूडेंट्स तट रेखा कहा जाता है ना। अब देखिए ये यहाँ पे हो गया आपको, यहाँ पे हो गया तमिलनाडु, उसके बाद में आपको आंध्र प्रदेश, ये समूचा आंध्र प्रदेश, उसके बाद इधर उड़ीसा है ना, और उसके बाद पश्चिम बंगाल। तो यहाँ तक स्टूडेंट्स ये जगह, इस जगह तक है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक की जो दूरी है ये है स्टूडेंट्स सात हजार पांच सौ सोलह किलोमीटर। ये हमारी तट रेखा है स्टूडेंट्स। क्या है? तट रेखा। इसको आपको लिख लेना चाहिए, ठीक है, ये हमारी तट रेखा है। तो आप लोग तट रेखा समझ गए होंगे, है ना। जो समुद्री किनारा है स्टूडेंट्स उसी को तट रेखा कहा जाता है। तो कक्षा छठी, सातवीं और आठवीं, है ना, तीनों कक्षा के बच्चों को फिर से मैं एक बार निर्देश दे रहा हूं कि आज आप लोगों को भारत का मानचित्र बनाना है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, ए फोर साइज का एक सफेद कागज लेना होगा, है ना। उसको आप चाहें तो हॉरिजॉन्टली या हो सकता है तो वर्टिकली, जैसे भी आप बना सकते हैं, है ना। कहने का मतलब है कि कागज को, ए फोर साइज कागज को आप सीधा खड़ा भी रख सकते हैं या उसको इस, मतलब हॉरिजॉन्टल फॉर्म में भी रख सकते हैं। और उसके बाद आपको अभ्यास करना है क्या, मानचित्र बनाने का, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अभी के लिए इतना ही, और नेक्स्ट नक्शे के संबंध में मैं बहुत कुछ बताऊंगा स्टूडेंट्स आपको। अभी आप सिर्फ शुरुआत कर दीजिए, ठीक है।